हेलो एवरीवन, मैं हूं Gourav Kabra, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। एंड आज CFA Level 1 का एक और summary video आप सबके सामने आ गया है। आज हम Economics कवर कर रहे हैं और Economics में ये जो रीडिंग है इसे हम कहते हैं Understanding Business Cycles. It is one of the most important readings I would say, because यहाँ से क्वेश्चंस काफ़ी अच्छे आते हैं, काफ़ी अच्छे स्टैंडर्ड के भी आते हैं। सो, यहाँ पे ध्यान दे करके फटाफट कम से कम समय में हम समरी तो करेंगे ही आपके सामने पेश, उसके बाद में आपको प्रैक्टिस जरूर करना है so that you can ensure that you have learned all the concepts here and आप क्वेश्चंस करने के बाद फुल ऑन रेडी हो अपने एग्जाम के लिए। अगेन एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर मैं उन बच्चों को दूंगा जो लोग शायद फर्स्ट टाइम हमारा कोई वीडियो देख रहे हैं, तो ये एक summary video है, it's not a full video course, ये बात ध्यान रखिएगा। फुल Video Course के लिए नीचे you have a WhatsApp number where you can contact and you can find out the details. चलो अभी शुरू करते हैं लर्निंग आउटकम ए से, जहां पे सबसे पहले हमें जो जो चीजें कवर करनी है उसके बारे में बात करते हैं। Number one, we are going to talk about the characteristics of business cycle. देखो बिजनेस साइकिल क्या होता है। बिजनेस साइकिल का एक सिंपल सा मैं हमेशा एग्जाम्पल देता हूं क्लास में कि देखो किसी भी बिजनेस में उतार और चढ़ाव आता है। आपने ये दोनों वर्ड सुने होंगे, उतार और चढ़ाव, यानी कि तेजी और मंदी। तो देखो तेजी और मंदी के इस साइकिल को ही हम लोग कहते हैं बिजनेस साइकिल। पर ये बिजनेस साइकिल ना पूरी की पूरी इकोनॉमी में रिफ्लेक्ट होता है, not a particular section of economy, ये बात ध्यान रखिएगा। तो it is economy wide and economy wide जब तेजी और मंदी आती है उसी को हम कहते हैं business cycle. Number one, these business cycles are noticed, uh, in economies which are not completely agrarian और सेंट्रली प्लान्ड. यानी कि ऐसी इकोनॉमीज में आपको बिजनेस साइकिल नहीं देखने को मिलेगी जहां पे सेंट्रल प्लानिंग है, यानी कि I can say socialist economies हैं, या फिर में जो एग्रीकल्चर जहां पे ज्यादा है और बाद बाकी इकोनॉमीज नहीं है, तो वहां पे आपको बिजनेस साइकिल देखने को थोड़ा कम मिलता है एंड अदरवाइज बाद बाकी सेक्शंस में आपको देखने को मिलेगा। Next, I think very very important point number 2, which is business cycles are recurrent and not periodic. इसका मतलब बिजनेस साइकिल एक के बाद एक वापस रिपीट होती है, एक साइकिल कंप्लीट तो दूसरी साइकिल चालू, लेकिन उनकी इंटेंसिटी, उनकी ड्यूरेशन का ऐसा कोई मापदंड नहीं है। So there is no guarantee what will be the intensity और ड्यूरेशन, बट ये चीज श्योर है that one business cycle ends and another begins. So these are definitely recurrent but not periodic. And business cycles एक साल से लेकर 12 साल कितना भी चल सकते हैं, ये भी एक अंदाजा ही है, it's not a full proof fact. Okay, phases of business cycle, you can see in the diagram कि ये जो डॉटेड लाइन है ये बेसिकली रियल जीडीपी के वैल्यू को डिनोट करती है ओवर टाइम। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं that this is the section where GDP is at a high, इसे हम कहते हैं पीक। इसके बाद ये डिक्रीज होता है जिसे हम कहते हैं कॉन्ट्रैक्शन, और बाद में एक लो बनता है जिसे हम कहते हैं ट्रफ, और वहां से जब वापस रियल जीडीपी बढ़ती है उसे हम कहते हैं एक्सपेंशन।
यानी कि हिंदी में कहूं तो ये वाला सेक्शन तेजी का है, ये वाला मंदी वाड़े का है, और ये, अ, तेजी में सबसे ऊपरे लेवल्स हैं और ये मंदी में सबसे निचले लेवल्स हैं। इन्हीं चीजों को यहाँ पे अच्छे से मेंशन किया हुआ है। Give it a time, pause करें वीडियो को एंड सारे फेजेस के बारे में एक बार पढ़े जरूर। Okay, next are important observations. Important observations में एक्सपेंशन क्या होता है, उसका टेक्निकल मीनिंग होता है कि अगर आपकी रियल जीडीपी की ग्रोथ रेट पॉजिटिव है फॉर टू कॉन्सिक्यूटिव क्वार्टर्स तो फिर हम लोग कहते हैं एक्सपेंशन है। वहीं पे अगर दो कॉन्सिक्यूटिव क्वार्टर्स तक अगर आपकी रियल जीडीपी डिक्लाइन कर रही है, यानी कि the growth rate is negative, then in that case we say that it's a contraction. India में तो बहुत सालों से एक्सपेंशन ही चल रहा है, इसीलिए हम इंडियंस खास करके बहुत ज़्यादा यूज टू नहीं है व्हाट इज कॉन्ट्रैक्शन, एंड, uh, ये शायद कभी भी फ्यूचर में देखने को कभी मिलेगा ज़रूर, uh, जब इंडियन रियल जीडीपी भी डिक्लाइन करेगी। अभी तो हमारी ग्रोथ रेट ही कम होती है, बट ग्रोथ रेट डिक्लाइन भी करेगी एंड नेगेटिव भी होगी। So that is going to happen sometime in the future, कब पता नहीं, उसे हम कहेंगे कॉन्ट्रैक्शन। ओके, इसके अलावा रिसेशन के दौरान investors invest in safer assets, ये तो कोविड के टाइम पे भी देखने को मिला। Now see, COVID was not a business cycle phenomenon, it was a pandemic and it is a pandemic, and इस वजह से जो इकोनॉमी शटडाउन हुई, लॉकडाउन हुए, वो सब बिजनेस साइकिल का हिस्सा नहीं है। बट ऑब्वियसली बिजनेस साइकिल में वो दिखने, देखने में तो लगेगा, क्योंकि ऐसे में क्या हुआ, अचानक पूरे देश में एक रिसेशन आया और इस रिसेशन की वजह से आपने भी नोटिस किया होगा कि गोल्ड के प्राइसेस एकाएक बहुत बढ़े थे। ये क्यों बढ़े थे? Now you have got your result that people actually dump their stocks, इसके वजह से स्टॉक मार्केट गिरा and they invested all their investments into gold, इसकी वजह से गोल्ड मार्केट बढ़ा। So these are the reasons why stock went down during the pandemic and gold went up, because people parked their money in safer assets. इसके अलावा जब बूम बहुत ज्यादा हो जाता है, यानी कि एक्सपेंशन की हदें पार हो गई हैं, बहुत ज्यादा तेजी हो गई है, तो उसकी वजह से वेजेस बढ़ने लग जाती हैं एंड वेजेस बढ़ना ऑब्वियसली स्वाभाविक है। एंड फाइनली इन्वेस्टर के ऑप्टिमिज्म और पेसिमिज्म से ही पता चलता है कि एक्सपेंशन चल रहा है कि, अ, कॉन्ट्रैक्शन। बहुत आसान है, अगर इन्वेस्टर्स बहुत ऑप्टिमिस्टिक हैं, जैसे कि अभी हैं, जब मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ वीडियो दिसंबर 2020 में, तो अभी तो इन्वेस्टर्स बहुत ऑप्टिमिस्टिक हैं, दैट बेसिकली सिग्नल्स कि अभी एक्सपेंशन चल रहा है इकोनॉमी में। वहीं पे जब ओवरली पेसिमिस्टिक हो जाएं, यानी कि बेहद पेसिमिस्टिक हो जाएं, बेहद निराशावादी हो जाएं, उस समय आप लगभग अपने बिजनेस साइकिल के बॉटम में होंगे, जो कि मेरे ख्याल से मार्च में हो रहा था। मार्च 2020 में when stock markets hit a very low point, तब ज़्यादातर इन्वेस्टर्स बहुत ज़्यादा ही पेसिमिस्टिक थे, लेकिन that was the bottom of the market. So ऐसा कब होता है ये बोलना बहुत आसान है, लेकिन इसको प्रेडिक्ट करना एक्चुअल में मुश्किल है, इसलिए मैंने आपके साथ में ये शेयर किया है।
आगे आते हैं, लर्निंग आउटकम बी के बारे में बात करते हैं। लर्निंग आउटकम बी में अब हम बात करने वाले हैं about fluctuations in the use of resources, capital spending and many other things. आइए सबसे पहले रिसोर्सेज की अगर हम बात करें तो बहुत आसान है और ये लाइन से पढ़ना बहुत जरूरी है। यहाँ लिखा है कि अगर डाउनटर्न का स्टार्ट होता है तो उसकी वजह से एग्रीगेट डिमांड मार्केट में कम होती है, जिसकी वजह से इन्वेंट्री पाइलअप होनी शुरू हो जाती है एंड जो भी बिजनेसेस हैं वो प्रोडक्शन इक्विपमेंट के जो ऑर्डर्स हैं वो बंद कर देते हैं। बेसिकली कोई भी प्रोडक्शन इक्विपमेंट यानी कि मशीनरी वगैरह खरीदना बंद कर देते हैं, क्योंकि इन्वेंट्री पाइलअप हो रहा है तो सारे प्रोड्यूसर सोचेंगे पहले इन्वेंट्री तो बेच लें, प्रोडक्शन एक बार रोक दो। इसके अलावा टर्मिनेशन ऑफ वर्कर्स के लिए मैं आपको एक बात बोल दूं कि ये लैग्ड बेसिस पे इसमें रेस्पॉन्स आता है। ऐसा नहीं है कि जैसे ही मंदीवाड़ा शुरू हुआ वैसे ही लोग अपने वर्कर्स को निकालना शुरू कर देते हैं, ये होता है लेकिन बहुत लेट, ठीक है। सो जब मंदी बहुत ज्यादा दिन चल जाती है तब वर्कर्स को निकाला जाता है, एकदम से नहीं निकाला जाता। इसके बाद में अब यहाँ पे रिकवरी कैसे आएगी, तो देखो ये पूरा सिलसिला है, समझना। जब आपकी एग्रीगेट डिमांड गिरती है तो उसकी वजह से वेजेस में भी एक प्रेशर आता है, वेजेस भी आपकी कम हो जाती है। इनफैक्ट आप जो रॉ मटेरियल यूज कर रहे हो प्रोडक्शन में वो भी सस्ते में मिलना शुरू हो जाता है, मशीनें भी सस्ते में मिलने शुरू हो जाती है। Because of these things and also because of favourable monetary policy, interest rate की कमी आती है। इंटरेस्ट रेट में कमी आने से कंज्यूमर स्पेंडिंग और, अ, इन्वेस्टमेंट्स दोनों बढ़ती हैं एंड इन्वेंट्री का जो वैल्यू है वो भी कम हो रहा है धीरे-धीरे, क्योंकि प्रोडक्शन अभी तक नहीं हो रहा था, तो प्रोडक्शन नहीं होने की वजह से इन्वेंट्री कम हो रहा है धीरे-धीरे एंड कंज्यूमर स्पेंडिंग की वजह से धीरे-धीरे आपकी इन्वेंट्री यहाँ पे खत्म हो रही है। So these are various reasons जिसकी वजह से ये हो रहा है। अब अभी का अगर मैं सिनेरियो बताऊं अगेन दिसंबर 2020 में, तो ये अच्छे से आप देख सकते हैं, क्योंकि इंडिया में भी अभी इंटरेस्ट रेट्स काफी लो हैं। अगेन इंडिया छोड़ो, पूरे वर्ल्ड वाइड इंटरेस्ट रेट बहुत लो हैं। एंड बात बाकी रॉ मटेरियल्स आप बात कर लो या फिर मैं कैपिटल गुड्स की बात कर लो, वो रिलेटिवली कुछ चीपर आपको मिल जाएगा। And because of that capital spending बढ़नी चाहिए यहाँ से। If capital spending will increase, gradually investments वगैरह भी बढ़ जाएंगी and economy will be back on track. Fourth point, when economic activity increases, companies are unlikely to immediately start hiring new workers. ये भी बात देखो बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर कभी भी वर्कर्स, अ, को हायर करने की बात भी आएगी तो वो एकदम से इकोनॉमी के ठीक होते ही नहीं आएगी, इकोनॉमी थोड़ा ठीक होगी, जब जरूरत लगेगी तब नए वर्कर्स को हायर किया जाएगा। सो एक बात तय है दैट ये जो हायरिंग एंड फायरिंग वाला प्रोसेस है ये थोड़ा सा लैग के साथ में होता है। एकदम से मंदी आ जाती है तो ऐसा नहीं है वर्कर्स को बाहर निकाल देते हैं और एकदम से तेजी आ जाती है, मतलब एकाएक, और वर्कर्स को हम ले आते हैं, ऐसी भी कोई बात नहीं है। कैपिटल स्पेंडिंग पे हम बात करते हैं, बहुत आसान है। जैसे ही कॉन्ट्रैक्शन का अर्ली स्टेज होता है वैसे ही सबसे पहले आप जो शॉर्टर लीड टाइम के इक्विपमेंट है उनके ऑर्डर कैंसिल करते हो। इसका मतलब ऐसे इक्विपमेंट जो ऑर्डर करने के कुछ हफ्ते के अंदर आपके पास में आ सकते हैं, आप सबसे पहले उनके ऑर्डर कैंसिल करते हो। लॉन्गर लीड टाइम को कैंसिल क्यों नहीं करते, उसका बहुत स्वाभाविक सा बात है कि क्योंकि अगर आपने एक बार ऑर्डर कैंसिल किया तो कई सालों लग सकते हैं वो ऑर्डर आपको रिप्लेस करने के लिए, एंड इसीलिए यहाँ पे शॉर्टर लीड टाइम इक्विपमेंट्स को कैंसिल पहले किया जाता है। जब एक्सपेंशन का अर्ली फेज होता है तब कैपिटल स्पेंडिंग शुरू होती है, और जब लेटर स्टेज होता है तब एक ऐसी अवस्था आ जाती है जब सबकी कैपेसिटी ऑलमोस्ट फुल्ली यूटिलाइज हो गई एंड बिजनेसेस जब ट्राई करना शुरू कर देते हैं अपनी कैपेसिटी को और बढ़ाने का, तब बेसिकली एक सिग्नल होता है that now the market is towards the end of the expansion and लगभग एक पीक आने वाला है। Fluctuations in level of inventory की हम बात करें तो वो भी बहुत आसान है। देखो, आपको पता है कि जब इकोनॉमिक साइकिल एकदम अपने पीक पे होगा, यानी एकदम तेजी बहुत ज्यादा होगी, तो सेल्स एकाएक स्लो होनी शुरू हो जाएगी and because production full on चालू है तो इन्वेंट्री पाइल अप होना शुरू हो जाएगा and inventory sales ratio is going to eventually increase. अब इसकी वजह से क्या होगा, जैसे ही स्लोनेस आएगा प्रोडक्शन एकाएक रुक जाएगी, इन्वेंट्री धीरे-धीरे गिरने लगेगी एंड इन्वेंट्री सेल रेशियो वापस नॉर्मलसी की तरफ आता रहेगा। जैसे जैसे आपका इन्वेंट्री सेल्स रेशियो नॉर्मलाइज होता रहेगा वैसे वैसे धीरे धीरे बिजनेसेस और प्रोडक्शन करेंगे एंड इकोनॉमिक सिचुएशन वापस इंप्रूव हो जाएगा। सो बेसिकली ये सफर है फ्रॉम पीक टू ट्रफ, ये होता कैसे है, क्या-क्या यहाँ होता है थ्रू इन्वेंट्री लेवल्स, ये समझाने की एक बार कोशिश की गई है अपने करिकुलम में। इसके अलावा कंज्यूमर बिहेवियर में क्या अंतर आता है, देखो बहुत आसान है। हाउस होल्ड जो होते हैं ना, वो ड्यूरेबल्स जो होते हैं ना, अब ड्यूरेबल्स में क्या आते हैं, जैसे फर्नीचर वगैरह जो काफी टाइम तक चलते हैं, तो ये जो ड्यूरेबल्स हैं इनके खर्चे को वो पोस्टपोन कर देते हैं सबसे पहले। गाड़ी वाड़ी ये सब जो चीजें हैं ना, सब यहाँ पे पोस्टपोन करते हैं इनको। अब सीधी सी बात है, कोविड आ गया, मुझे गाड़ी लेनी थी, तो क्या मैं गाड़ी लूंगा? जवाब आमतौर पे यही होगा कि नहीं सर मत लीजिए क्योंकि सिचुएशन सही नहीं है, तो ऐसे में आप गाड़ी को पोस्टपोन कर दो। बट वहीं पे अगर मुझे नॉन ड्यूरेबल्स लेने हैं, यानी कि मुझे <clears throat> सपोजिटली कुछ ऐसी चीजें लेनी है जो नेसेसिटीज हैं और नॉन ड्यूरेबल है, ज्यादा दिन नहीं चलेंगी लेकिन लेना जरूरी है, तो ऑब्वियसली उनको तो मैं लूंगा ही। सो ऐसे में आप देखोगे कि ड्यूरेबल्स के परचेज को पोस्टपोन किया जाता है, नॉन ड्यूरेबल्स के परचेज को पोस्टपोन नहीं किया जाता है। एंड ये चीज देखने में भी मिलती है कि अगर ड्यूरेबल की स्पेंडिंग वीक हो रही है, इसका मतलब यही है दैट पीपल आर फियरिंग कि आगे जाकर के इकोनॉमी खराब करेगी। इसका और एक चीज यहाँ पे सोचने लायक ये है कि नॉन ड्यूरेबल्स जो होते हैं उनके ऊपर जो स्पेंडिंग होती है वो प्राइमरीली परमानेंट इनकम यानी कि सस्टेनेबल इनकम से होती है। वहीं पे जैसे ही स्पेंडिंग ऑफ ड्यूरेबल्स की हम बात करें तो वो प्राइमरीली डिपेंड करता है ऑफ डिस्पोजेबल इनकम, जिसमें सस्टेनेबल और नॉन सस्टेनेबल पार्ट दोनों होता है। सो ऐसे में जब भी एक कंज्यूमर को थोड़ा सा पेसिमिस्टिक फील आ रहा है, उसको ऐसा लगता है कि मेरा जो अनसस्टेनेबल, अ, पार्ट ऑफ इनकम है वो आएगा नहीं अब आगे से, तो वो अपने ड्यूरेबल्स को कट डाउन करना शुरू कर देता है। सिमिलरली अगर सेविंग्स की रेट एकाएक बढ़ने लग जाए, लोग ज्यादा सेव करने लग जाएं, तो समझ लेना they are fearing that economy is going to weaken from here.
इसके अलावा हाउसिंग सेक्टर एक्टिविटी में क्या-क्या होता है, बहुत आसान है। इंटरेस्ट रेट के सस्ते होने से होम लोन सस्ते होते हैं, बाइंग और कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटी इसकी वजह से बढ़ती है। दूसरा, होम प्राइसेस अगर बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं, लोगों की इनकम बढ़े उससे ज्यादा तेजी से अगर होम प्राइसेस बढ़ रहे हैं तो लोग घर वर खरीदना बंद कर देंगे, उससे भी बाइंग और कंस्ट्रक्शन में एक गिरावट देखने को मिलेगी। कभी भी बबल बने रियल एस्टेट में तो समझ लेना कि प्राइसेस ज्यादा दिन तक सस्टेनेबल नहीं रहेंगे, कोई ना कोई दिन प्राइसेस गिरना शुरू होंगे। यंगर पॉपुलेशन ज्यादा रियल एस्टेट का डिमांड करती है, उसकी वजह से होम्स के दाम बढ़ते हैं। एंड रूरल टू अर्बन अगर पॉपुलेशन माइग्रेशन हो रहा है तो उसकी वजह से भी बाइंग एंड कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटी बढ़ेगी। एक्सटर्नल ट्रेड सेक्टर एक्टिविटीज की अगर मैं बात करूं तो बहुत आसान है। अगर इंडियन जीडीपी जोरों से बढ़े तो हमारे यहाँ के लोग बहुत पैसे वाले होंगे और पैसे वाले होंगे तो इंपोर्ट करना चाहेंगे। वहीं पे अगर बाहर की इकोनॉमीज अच्छा करें इंडिया से भी बेहतर, तो फिर वहां के लोग ज्यादा अमीर हो जाएंगे and they would want to import from India. Khadi वादी टाइप के आइटम्स वो लोग शायद इंपोर्ट करना चाहेंगे इंडिया से। वहीं पे अगर हम बात करें रूपी डॉलर, अ, के नीचे जाने पे, अभी अगर मान लो 75 है, 75 से 70 जाने के लिए सब लोग बोलते हैं, पता है अपने इंडिया में ये खास करके एक मिथ है, सबको लगता है कि डॉलर इतना बढ़ना नहीं चाहिए, डॉलर को नीचे लाओ। मैं कहता हूं कि अगर 75 से 70 हो जाएगा, उसे क्या कहते हैं पता है, उसे कहते हैं domestic currency appreciation, but this is not favourable for a country. क्यों? क्योंकि इसकी वजह से जो आपके एक्सपोर्ट्स हैं वो एक्सपेंसिव हो जाते हैं एंड जो आपके फॉरेनर्स जो आपके गुड्स लेते थे वो शायद नहीं लेंगे। एंड दूसरा, इंपोर्ट्स भी बढ़ने लग जाते हैं बिकॉज अब हर कोई ऐरा गैरा नत्तू गैरा ये सोचता है that, uh, let us import, uh, maybe iPhone from USA और मे बी दुबई, जहां से भी, क्योंकि उनको रेट कम पड़ रही है, डॉलर्स में खरीदने में सस्ता पड़ेगा। So this is obviously not good for Indian trade budget balance and, uh, इसके वजह से, uh, ये रूपी का डेप्रिशिएट होना is much more favourable than appreciate होना। ये चीज अगर आपको नहीं मालूम थी तो कमेंट में जरूर लिखना कि कैसा लगा आपको ये कॉन्सेप्ट। लर्निंग आउटकम सी में आते हैं। I think you will definitely appreciate this. यहाँ पे हम कई सारे स्कूल ऑफ थॉट्स की बात करेंगे कि उनका क्या कहना है कि एक इकोनॉमी जब, अ, एक डिप्रेशन में हो, एक इकोनॉमी में जब मंदी हो तो क्या करना चाहिए। सबकी अपनी अपनी सोच है और सबकी सोच को रेस्पेक्ट दिया जा रहा है। जैसे कि नंबर वन हम बात करें तो neo classical school. Neo classical school ये सोचती है कि अगर आपको एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई में दोनों में शिफ्ट लाने हैं, बेसिकली आपको अपना फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल को बढ़ाना है, आपको एक सस्टेनेबल इंक्रीज चाहिए अपने फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल में, तो फिर आपको टेक्नोलॉजी बदल देनी चाहिए। टेक्नोलॉजी आप बेटर से बेटर आप अडॉप्ट करो, उसके वजह से ही एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई में शिफ्ट आएगा, ये इनका मानना है। इसके अलावा ये, ये भी बोलते हैं कि ऐसा जरूरी नहीं है कि आप हमेशा अपने फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम पे ही मेंटेन करोगे, आप उससे टेम्परेरीली डिविएट होगे और इन्हीं टेम्परेरी डिविएशंस को बिजनेस साइकिल कहा गया है।
Next up is Keynesian school. Keynesian schools ये कहते हैं कि जब भी एक्सपेक्टेशंस में बदलाव आते हैं तो उसके वजह से एग्रीगेट डिमांड में शिफ्ट आते हैं। Basically if consumers are optimistic they will increase the aggregate demand and they are if they are pessimistic they will decrease the aggregate demand. इसकी वजह से बिजनेस साइकिल के चेंजेस देखने को मिलते हैं। तो ये एक बात है। इसके अलावा इन्होंने ये भी बोला कि वेजेस डाउनवर्ड स्टिकी हैं। सो अगर आप वेट कर रहे हो कि ओवरऑल, अ, जब इकोनॉमी बेकार कर रही है, इकोनॉमी वीक हो रही है, तो वेजेस नीचे आ जाएंगे, वेजेस के नीचे आने से प्रोडक्शन बढ़ेगा और प्रोडक्शन के बढ़ने से वापस जीडीपी बढ़ जाएगी, तो आप भ्रम में हो। इनका ये कहना है कि वेजेस चाहे जो हो जाए वो नीचे नहीं आने वाले, वेजेस आर डाउनवर्ड स्टिकी। इसके अलावा इनका ये भी एक रिकमेंडेशन है कि अगर आप कभी भी किसी इकोनॉमी को रीस्टोर करना चाहते हैं तो आप उसमें एक्सपेंशनरी फिस्कल और मॉनेटरी पॉलिसी दोनों लागू कर दें। बेसिकली अगर आप एक इकोनॉमी को देख रहे हैं जिसमें बहुत ज़्यादा अभी मंदीवाड़ा चल रहा है, तो इनका ये कहना है कि वहां पे आपको टैक्स कम कर देने चाहिए और इंटरेस्ट रेट्स को भी कम कर देने चाहिए, क्योंकि टैक्स कम करने से आप बेसिकली एक्सपेंशनरी फिस्कल पॉलिसी, अ, चालू कर दोगे और इंटरेस्ट रेट के कम करने से एक्सपेंशनरी मॉनेटरी पॉलिसी। तो इनका यही कहना है कि एक्सपेंशनरी पॉलिसी से किसी भी रिसेशन से बाहर आया जा सकता है। न्यू केनेशियन स्कूल वाले तो और भी सही हैं, ये कहते हैं कि सिर्फ वेजेस ही क्यों, और भी फैक्टर्स हैं जो सारे डाउनवर्ड स्टिकी हैं। सो बेसिकली इनका ये कहना है कि under any circumstance your production cost will not come down unless you have economies to scale. Then we have monetarist school. नाम से ही समझ में आ रहा है कि ये मॉनेटरी पॉलिसी की वकालत करेंगे। इनका ये कहना है कि एक सेंट्रल बैंक अगर stable steady monetary policy adopt कर ले और मनी सप्लाई में इंक्रीज और डिक्रीज को प्रेडिक्टेबल टर्म्स में रखे तब तक कुछ बिगड़ेगा नहीं। पर अगर उन्होंने कुछ, अ, एडवेंचरस किया, एकाएक मार्केट को एक्सटर्नल शॉक या फिर इनअप्रोप्रिएटली मनी सप्लाई डिक्रीज करके एक झटका दिया, तो उसके वजह से रिसेशन जरूर आ सकते हैं। सबकी अपनी अपनी सोच है, सबको रेस्पेक्ट करते हुए हम आगे चल रहे हैं। दो स्कूल और बाकी हैं। ऑस्ट्रियन स्कूल में हम बात करें कि बिजनेस साइकिल क्या होता है, तो उनका कहना है कि गवर्नमेंट इंटरवेंशन की वजह से ये बिजनेस साइकिल्स होते हैं। गवर्नमेंट इंटरवीन करती है, उसकी वजह से कभी इकोनॉमी तेज हो जाती है, कभी स्लो हो जाती है, and that causes business cycle. And finally we have new classical school जो अपनी एक थ्योरी बना रखे हैं जिसे हम कहते हैं R, R B C theory, which is real business cycle theory. ये, ये कहती है कि यहाँ पे जो, अ, रियल इकोनॉमिक वेरिएबल्स हैं जैसे कि टेक्नोलॉजी और एक्सटर्नल शॉक्स, वो मॉनेटरी वेरिएबल्स पे भारी पड़ते हैं। यानी कि इकोनॉमी में मेन जो चेंज आते हैं वो रियल इकोनॉमिक वेरिएबल्स के चेंजेस होने से ही आ जाते हैं। क्लियर है? इसके अलावा इन्होंने ये भी कहा है कि पॉलिसी मेकर्स को कुछ भी नहीं करना चाहिए एक बिजनेस साइकिल को ठीक करने के लिए। बिजनेस साइकिल एक efficient market response to real external shocks है, यानी कि बिजनेस साइकिल बेसिकली, अ, एक नेचुरल चीज है और आपको नेचुरल चीज को छेड़ना नहीं चाहिए। बेसिकली आप न्यू क्लासिकल स्कूल को एक ऐसे डॉक्टर के, अ, तौर पे सोच सकते हैं जो बुखार होने पे दवाई नहीं देता। वो यही कहता है कि तुमको बुखार है तो basically your body is fighting against some infection, so let it fight, let it cure by itself, I will not give you any medicine. तो वहीं पे ये न्यू क्लासिकल स्कूल भी है जो आपको यही कह रही है कि बॉस आपको कोई भी यहाँ पे बदलाव नहीं करने चाहिए एंड जो चल रहा है चलते रहने देना चाहिए। <clears throat> आती है बारी लर्निंग आउटकम डी की, जहां पे हम अनएम्प्लॉयमेंट की बात कर तो सकते थे लेकिन समय का अभाव होगा एंड उसकी वजह से I am skipping that. Learning outcome E की बात करें तो वहां कई तरह के इन्फ्लेशन के नाम दिए हुए हैं। आपको इन्फ्लेशन तो पता ही होगा कि अगर ओवरऑल प्राइस लेवल किसी इकोनॉमी में बढ़ना शुरू हो जाए तो उसे हम कहते हैं इन्फ्लेशन। हाइपर इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन के ही बहुत ही ऊपर के स्तर को हाइपर इन्फ्लेशन कहते हैं। इन्फ्लेशन रेट आपको पता ही है, प्राइस लेवल जिस परसेंटेज से बढ़े, जिस परसेंटेज से बढ़े, परसेंटेज से बढ़े उसे हम कहते हैं इन्फ्लेशन रेट। डिसइन्फ्लेशन होता है जब आपकी इन्फ्लेशन की रेट गिर रही है, ठीक है, when inflation is decreasing that is disinflation, and deflation is when your interest rate has actually gone into the negative territory. So दोनों में अंतर होता है। Disinflation means decreasing inflation rate and deflation means negative inflation rate. Kindly keep this in your mind. <clears throat> Sorry for this. आइए आगे बढ़ते हैं। Learning outcome F is again skipped and then we have learning outcome G. This is important. यहाँ पे कुछ इंडेक्सेस के बारे में बात किया गया है, मैं उसका क्रक्स लेकर के आपके पास आया हूं। लैस्पेयर्स इंडेक्स की अगर हम बात करें तो ये बायस्ड अपवर्ड होता है। भाई किन कारणों से बायस्ड अपवर्ड होता है? तीन कारणों से। पहला, ये न्यू गुड्स से कॉन्स्टिट्यूटेड रहता है एंड आमतौर पे न्यू गुड्स थोड़े एक्सपेंसिव ही होते हैं and that is why this will always show you a higher, I would say price level because of the inclusion of newer, newer goods. दूसरा बात, यहाँ पे क्वालिटी चेंजेस की वजह से आए हुए प्राइस में बदलाव को इनकॉर्पोरेट कर दिया जाता है, uh, giving no consideration to the quality changes. So that is also a negative point. And finally substitution किया जा सकता है, ये मेथड उस चीज को इनकॉर्पोरेट नहीं करता। बेसिकली सीधी सी बात है, अगर गुड्स कोई एक्सपेंसिव हो तो आप उनके सब्सटीट्यूट को तो ढूंढोगे और आप सब्सटीट्यूट करोगे भी, लेकिन ये मेथड उस चीज को ध्यान नहीं देता है। And that is why Laspeyres index के ये तीन बेसिक प्रॉब्लम्स हैं with respect to your upward valuation. Got the point? चलो आगे बढ़ते हैं। Next up is Paasche's index. Paasche's index में बेसिकली आप करंट कंजम्पशन रेट्स लेते हैं, बेस प्राइसेस लेते हैं और करंट प्राइसेस लेते हैं एंड ऑब्वियसली सबको आपस में कंपेयर करके you find out what is the overall, uh, change in the price level. Fisher index में आप ज्योमेट्रिक मीन कैलकुलेट करते हैं ऑफ बोथ लैस्पेयर्स एंड पाशी, बहुत आसान है। <clears throat> Next up is hedonic pricing. Hedonic pricing एक ऐसी टेक्निक है जिसके थ्रू आप किसी भी प्राइस इंडेक्स में चेंजेस ला सकते हैं, एडजस्टमेंट कर सकते हैं for the product quality changes. So कभी भी प्रोडक्ट क्वालिटी में चेंज आएगा तो आप ये यूज करके प्राइस इंडेक्स को थोड़ा सा एडजस्ट कर सकते हैं। <clears throat> Learning outcome H, learning outcome H में हम बात कर रहे हैं about two types of inflation. Number one is cost push inflation. ये एक ऐसा सिनेरियो है जहां पे सप्लाई कम हो जाती है। सप्लाई के कम होने की वजह से आपका ओवरऑल यहाँ पे एक महंगा, महंगाई आपको देखने को मिलती है। This is known as cost push inflation. दूसरा है डिमांड पुल इन्फ्लेशन। यहाँ पे बेसिकली डिमांड बढ़ जाती है, तो अगर एकाएक डिमांड बढ़ेगी तो उसकी वजह से डिमांड सप्लाई मिसमैच होगा and this will also increase the prices for the commodities. This is known as demand pull inflation. इसके अलावा एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है NARU, which is non accelerating inflation rate. This is basically an, an inflation, uh, I would say a natural rate of unemployment, जहां पे आपका इन्फ्लेशन डिजायर्ड लेवल पे रहेगा। So that is also good. And finally we have expected inflation, which is, uh, derived using this formula. आप इन्फ्लेशन इंडेक्स बॉन्ड्स का यील्ड लीजिए, उसमें से ट्रेजरी इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड, uh, सिक्योरिटीज के जो यील्ड है उसको माइनस कर दीजिए, जो डिफरेंस आएगा वो आपका एक्सपेक्टेड इन्फ्लेशन प्रीमियम बन जाएगा। Got the point? So do this as well. And finally, we have learning outcome I, where we are talking about, uh, leading indicators, coincidental indicators and lagging indicators. Leading indicators वो होते हैं जो बिजनेस साइकिल में फेज बदलने से पहले ही इंडिकेट कर देते हैं कि देखो भैया फेज बदलने वाला है। कोइंसिडेंटल इंडिकेटर्स में, अ, साथ-साथ बताते हैं और लैगिंग इंडिकेटर्स फेज बदल जाने के बाद में आपको कंफर्म करता है that yes the phase has actually changed. Basically peak पे था अगर कोई इकोनॉमी, तो पीक के बाद जब गिरावट आती है तो लैगिंग इंडिकेटर कंफर्म करते हैं कि हाँ वो पॉइंट पीक था और उसके बाद अब इकोनॉमी में, अ, एक कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिलेगा। सो ये तीनों ही इंडिकेटर्स की अपनी अपनी यूजफुलनेस है। आप ये ना सोचे कि लैगिंग इंडिकेटर बेकार है। क्यों बेकार नहीं है मैं बताता हूं। ये कंफर्म करते हैं, कंफर्मेशन इज आल्सो रिक्वायर्ड। इसके अलावा आप बोलोगे लीडिंग इज बेस्ट, तो देखो लीडिंग भी बेस्ट नहीं है because leading indicators, uh, can go wrong as well. Leading indicators आपको कुछ इंडिकेट करेंगे बट हो सकता है वैसा कुछ हो ना। आप अगर स्टॉक मार्केट से कनेक्टेड हैं तब आप इन सारे इंडिकेटर्स के बारे में जान जाएंगे because leading indicators and lagging indicators भले ही जो भी हो बट यूज तो आपको सारा ही करना पड़ता है। अब यहाँ पे इस पर्टिकुलर लर्निंग आउटकम के लिए मैं आपको एक चीज बता देता हूँ, जितने भी आपके बुक में एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं और जिन स्टूडेंट्स ने क्लासेस ली हैं हमसे ही, उनको पता है उनके नोट्स में एग्जाम्पल्स काफी सारे दिए हुए हैं। प्लीज कोई भी एग्जाम्पल को छोड़े ना, आप एग्जाम्पल्स याद करके जाएं। इनफैक्ट यहाँ पे ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं that they can give you a specific name and ask you, बताओ ये लीडिंग इंडिकेटर है, कोइंसिडेंटल है कि लैगिंग है। सो ऐसे क्वेश्चंस के लिए भी प्रिपेयर्ड रहिए please please please. So that's learning outcome I and the final learning outcome. That's it for this video. Thank you for watching the video. Like, share, comment तो जरूर करो और चैनल को सब्सक्राइब भी करो। एंड अगर आप एक इंटरेस्टिंग Video Course ढूंढ रहे हो फॉर CFA Level 1 Preparation तो डिस्क्रिप्शन में जाओ, इंपॉर्टेंट लिंक्स मिल जाएगी और ऑल्टरनेटिवली आप इस व्हाट्सएप नंबर पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो।
So that is it, I will see you in the next one. तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें एंड पढ़ाई करते रहिए।